नमस्कार दोस्तों आप सभी का आएक बार फिरी से स्वागत है बिहार पोल टेकनिक D.E.C.E.L.E. के एक नए वीडियो में जैसे कि दोस्तों आप सभी अपने स्कीन पर देख पा रहे हैं इसका जो है सकेंड कॉंसलिंग सीडूल जारी कर दिया है किस डेट को क्या होने वाला हम जो है अपग्रेड ही नहीं किये सकेंड में मेरा नाम आएगा या नहीं आएगा तो दोस्तों पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंतक जरूर देखिए और इस वीडियो को फेला भी दिए जिससे कि कोई भी एस्टूडेंट छूट नहीं पाए तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो यहां से आपको अपने किसी ब्रोजर में इसके ओफिसल वेसाइट को ओपेन कर लेना है और यहां से डी इसी एल एक के सेक्शन में आ जाना है तो यहां पर देखे तो अभी अभी एक नोटिस पब्लिस किया गया है जो अग्यारा के दिन गया है कि क्या कैसे होगा तो यहां पर हम पूरी जानकाली को सौट में ले लेते हैं तो यहां पर जो दिनांक 5 एग्यारा से लेकर 6 एग्यारा तक संपन किया गया प्रकिरिया जो उपरांत था उसके बाद जो भी सीट बच गया है उसका डौकॉमेंट वेरिफिकेशन एव को सबसे पहले अपना प्रोविजनल सीट अलोटमेंट लेटर डॉनलोड करना है जो भी अस्टुडेंट अपग्रेड किये थे उसका भी इसी में समलित होगा और जिसका अभी तक नहीं आया है उसका भी इसी रॉन्ड में आ जाएगा तो आपको 14 नमबर को सकेंड वेरिफिकेशन जोगा सकेंड रूंड का हुआ होगा 16 से लेकर के 17 यानि कि 16 और 17 को होगा अब यहां पर बात कर लेते हैं कौन-कौन से स्टुडेंट सकेंड कौंसलिंग में भाग ले सकते तो यहां पर जो भी रिपोर्टिंग सेंटर पर डोकुमेंट वेरिफिकेशन करवा करके अपगरेड किये थे वो भाग लेपाएंगे लेकिन जो इस्टुडेंट यानि कि जिसका सीनर अफ़ा था को इसका जो second allotment letter download कीजेगा उसी पर आपको reporting center मिल जाएगा college का भी नाम उसी पर रहेगा कहां पर आपका admission होगा किस date होगा पूरी जानकारी आपको उसी पर मिल जाएगा तो इस तरह से आपको अपना document verification वाला slip जो first round में करवाये थे वो second round में आपको reporting center पर ले जाना है इसक अवियारती जिनका पर्थम counseling में allot नहीं हुआ था second counseling में seat allot हो जाता है तो ऐसे student को document verification करवा लेना है यदि वे चाहते हैं कि फिर से upgrade करें या मन पसंद college और trade नहीं मिला है तो वे third round के लिए वे upgrade कर सकते हैं तो यहाँ पर जो ऐसा कहा गया है तो वहाँ पर आपको second round में document verification जो करवाईएगा तो वहाँ पर आपको slip मिल जाएगा उसी slip को लेकर करके आपको third round के counseling में पहुचना पढ़ेगा तो इस तरह से वह इसी अवियारती जिनको seat allot second counseling में पर्थम बार हुआ है उनको document verification करवाना अप्ग्रेड करवाना अनिवार जा अगर वे document verification नहीं करवाते हैं admission नहीं लेते हैं या अप्ग्रेड नहीं करते हैं तो यह तिरितिया counseling के लिए योग नहीं होंगे तो इस तरह से फिर से हम आपको एक नया video provide करा देंगे जहां पर आपको साफ सुत्रा पूरा जानकारी मिल जाएगी अभी हम थोड़ा बाहर जा रहे हैं और रास्ते में यह वीडियो सूट करें तो चलिए दोस्तों मिलेंगे फिर से एक नए वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद